हेलो बच्चों, नमस्कार। मेरा नाम Pawan Kumar Gupta, team physics CLC Sikar. शुरुआत करते हैं हमारे टेस्ट सीरीज के 11 टेस्ट, जिसमें टॉपिक कवर कर रहे हैं ray optics instrument, current electricity and capacitance. इसमें हम पहले क्वेश्चन से शुरुआत करते हैं डिस्कशन की। पहला क्वेश्चन जो है वो डिस्प्लेसमेंट मेथड पे बेस्ड है। इसमें आपको बोला गया है कि अगर आप किसी ऑब्जेक्ट की एक इमेज बनाना चाहते हो तो उस इमेज के लिए आपको जो डिस्टेंस है वो कितनी सेलेक्ट करनी पड़ेगी, फोकल लेंथ कितनी सेलेक्ट करनी पड़ेगी। तो देखो सिंपल सी बात है, जब हम कोई भी डिस्प्लेसमेंट मेथड में स्क्रीन पे जब हम एक इमेज बनाते हैं तो आपने अगर मान लो ऑब्जेक्ट को यहाँ पे रखा है, ये ऑब्जेक्ट है, तो इसकी इमेज आप लेंस की से इमेज इधर बनाओगे तो u और v ये डिस्टेंस, इन्हीं के टोटल को हम बोलते हैं d। अब देखो ऑब्जेक्ट भी रियल है, इमेज भी रियल है, तो रियल ऑब्जेक्ट की रियल इमेज जो कॉन्वेक्स लेंस से बनती है उनकी मिनिमम डिस्टेंस जो हो सकती है d minimum जो होना चाहिए वो कितना होना चाहिए, फोर एफ, है ना। या ऐसा बोल सकते हैं कि जो एफ है मिनिमम वो कितना होना चाहिए, d by sorry F maximum जो है वो कितना होना चाहिए, डी बाई फोर, है ना। या तो डी मिनिमम फोर एफ बोल दो या एफ मैक्सिमम जो है वो डी बाई फोर बोल दो। तो जो एफ है वो किस रेंज में होना चाहिए, मैक्सिमम डी बाई फोर हो सकता है, मतलब उससे कम रखना है फिर आपको, या उतना रख सकते हो। तो इसका मतलब जो फोकल लेंथ है वो डी बाई फोर या उससे कम होनी चाहिए। ओके, तो कंफ्यूजन यहाँ तक। नेक्स्ट पे आगे बढ़ते हैं। दूसरे क्वेश्चन में आपको बोला है कि अगर आप किसी ऑब्जेक्ट के लिए अगर बात करते हैं तो आपको यहाँ पे रेज जो है वापस वो पैरेलल निकल रही है, तो आपको बताना है इनका सेपरेशन जो है वो 50 सेंटीमीटर है, तो लेंस की फोकल लेंथ क्या है। देखो इसके लिए क्या होना चाहिए कि जो लेंस का फोकस पॉइंट है, ये जो फोकस पॉइंट है लेंस का, वही मिरर के लिए क्या होना चाहिए, सेंटर ऑफ कर्वेचर, मतलब ये डिस्टेंस होनी चाहिए एफ और ये डिस्टेंस होनी चाहिए आर। तो इसका मतलब F plus R equals to 50, तो आर कितना हो जाएगा, ट्वाइस ऑफ मिरर की फोकल लेंथ प्लस लेंस की focal length equals to 50। Value put करेंगे तो लेंस की फोकल लेंथ आपसे पूछिए, ये हो जाएगा टू इंटू ट्वेल्व, कितना हो जाएगा अपने पास 50, तो एफ बराबर कितना हो जाएगा 26। सेकेंड ऑप्शन यहाँ करेक्ट हो जाएगा। कोई कंफ्यूजन बेटा इसमें? फिर आते हैं हमारे अगले थर्ड क्वेश्चन पे। बच्चों थर्ड क्वेश्चन पे आते हैं। थर्ड क्वेश्चन में आपको बोला है कि एक कॉन्वेक्स मिरर को हमने लेंस के फोकस पे रखा हुआ है, तो ये तो क्या है फोकस ऑफ लेंस, कितना दूर आ जाएगा 20 पे आ जाएगा। फिर उसके बाद आपसे बोला है कि एक 30 सेंटीमीटर दूर लेंस से अपन ने एक ऑब्जेक्ट को रखा, तो इस लेंस की फोकल लेंथ क्या हो ताकि जो रे है वो वापस ऑब्जेक्ट पे ही जाके मिल जाए, मतलब फाइनल इमेज जो है वो ऑब्जेक्ट पे बन जाए। तो सिंपल सी बात है, जो I one image बननी चाहिए लेंस से वह इस मिरर के लिए कहाँ बननी चाहिए, सेंटर ऑफ कर्वेचर पे। इसका मतलब ये डिस्टेंस तो हो जाएगी फोकल लेंथ और ये डिस्टेंस हो जाएगी आर। अब जो इसके लिए यू दिया है लेंस के लिए, है ना, लेंस के लिए आप सॉल्व करो तो यू कितना दिया है माइनस थर्टी, लेंस की फोकल लेंथ कितनी है ट्वेंटी, सॉल्व करने पे वी कितना आ जाएगा सिक्सटी, लेंस फॉर्मूला से सॉल्व करोगे तो सिक्सटी आने के बाद आपको ये फोकल लेंथ जो है वो कितनी है F plus R equals to V. भाई वी तो यही तो डिस्टेंस है, ये वाली we distance है, तो एफ कितना लेंस का ट्वेंटी, are कितना हो जाएगा twice of focal length of mirror, और वी कितना हो जाएगा इस केस में, वी हो जाएगा सिक्सटी, तो फोकल लेंथ ऑफ मिरर कितना हो जाएगा ट्वेंटी, तो इस केस में आपका आंसर हो जाएगा twenty centimetre, first option. Okay, तो ये आपके थर्ड क्वेश्चन का आंसर जो है वो फर्स्ट ऑप्शन बन रहा है। कोई कंफ्यूजन इसमें? इसके बाद आते हैं हम हमारे फोर्थ क्वेश्चन पे। फोर्थ क्वेश्चन में prism with refracting angle 60 gives an angle of minimum deviation this for violet, red and yellow. तो आपको डिस्पर्सिव पावर बताना है। देखो डिस्पर्सिव पावर के लिए सिंपल सा फॉर्मूला हमारे पास है। क्या है फॉर्मूला? सिंपल सा फॉर्मूला ये कहता है कि डिस्पर्सिव पावर होता है वॉयलेट रेड का डेविएशन बाय येलो का डेविएशन। ओके, तो डिस्पर्सिव पावर ओमेगा के लिए क्या हो जाएगा अपने पास, डेविएशन कितना आ रहा है 53, 51, 52, तो ये कितना आ जाएगा टू बाई फिफ्टी टू। तो टू बाई फिफ्टी टू को सॉल्व करोगे तो आपके पास ऑलमोस्ट जो वैल्यू आएगी वो कितनी आ जाएगी पॉइंट जीरो थ्री के आसपास। तो आपका फोर्थ का ऑप्शन करेक्ट कौन सा होगा, सेकेंड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ओके, तो फोर्थ का यहाँ सेकेंड ऑप्शन करेक्ट है। कोई कंफ्यूजन इसमें बेटा? फिर इसके बाद आते हैं हम हमारे फिफ्थ क्वेश्चन पे। फिफ्थ क्वेश्चन में देखते हैं। फिफ्थ क्वेश्चन में आपको एक डायग्राम दिया हुआ है, उस डायग्राम को चेक करके आपको बताना है कि कौन सा डायग्राम सही है, रे डायग्राम। तो देखो जब लेंस को ऐसे बीच में से काटते हैं ना, उसकी पावर आधी हो जाती है। पावर आधी होना मतलब फोकल लेंथ डबल होना, मतलब रे दूर जाके फोकस होगी। तो ये जो आधा हिस्सा ना, इसकी रे दूर फोकस होगी, तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा अपना, आधे हिस्से की रे दूर फोकस करवानी, यानी कि सेकंड ऑप्शन जो है वो करेक्ट है। ओके, तो अपना ये ऑप्शन नंबर सेकंड करेक्ट हो जाएगा इसका फिफ्थ का। कोई कंफ्यूजन इसमें? फिर उसके बाद आते हैं अपन सिक्स्थ पे, एक बार यहां तक नोट करें। अगला आता है सिक्स क्वेश्चन। सिक्स क्वेश्चन में हम बात करते हैं, हमारे पास एक थिन लेंस है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स 1.5 का, जिसकी फोकल लेंथ हवा में कितनी 15। इसी को जब फोर बाय थ्री के लिक्विड में रखें तो फोकल लेंथ कितनी हो जाएगी। सिंपल सा देखो, इसमें आपको लेंस मेकर्स फॉर्मूला काम में लेना है। तो लेंस मेकर्स फॉर्मूला क्या होता है, वन अपॉन एफ बराबर mu lens by mu surrounding minus one one upon R one minus one upon R two. Medium change करने से ये वैल्यू तो चेंज होगी नहीं, है ना। तो हवा में फोकल लेंथ कितनी है, 15, तो 1.5 बाई 1 माइनस 1, इस फैक्टर को अपन बोल देते हैं के। दूसरा कितना हो जाएगा, 1 अपॉन एफ डैश बराबर 1.5 अपॉन 4 बाई 3 माइनस 1 के। तो इसको जब आप सॉल्व करोगे तो आपके पास एफ डैश कितना आ जाएगा, एफ डैश आ जाएगा 4 into fifteen that is sixty centimetre. तो 60 सेंटीमीटर इसका आंसर आ जाएगा। ओके, आगे बढ़ते हैं सेवंथ पे। सेवंथ में आपको दो प्रिज्म दिए गए हैं और इन प्रिज्म में आपको बताना है कि इसमें नेट डेविएशन जीरो है और नेट डेविएशन आए बिना डिस्पर्जन हो रहा है, ठीक है। तो नेट डेविएशन जीरो की कंडीशन क्या होती है कि जो पहले वाले का डेविएशन आएगा उसको दूसरा वाला कैंसिल कर देगा, यानी कि mu minus one into A, mu minus one into A two, mu two, ये ए वन, ये म्यू वन। अब पहले वाले का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना दिया है, one point five four minus one, A one कितना है 4 डिग्री, दूसरे वाले का कितना दिया है 1.72, ओके माइनस वन, ठीक है, और दूसरे वाले का एंगल बताना है ए टू। तो ये कितना हो जाएगा point five four by point seven two into four degree A two. तो कितना हो जाएगा ए टू, ये ए टू हो जाएगा 3 डिग्री, अपना आंसर आ जाएगा सेवंथ का, ठीक है। आगे बढ़ते हैं एट्थ क्वेश्चन पे। एट्थ क्वेश्चन में आपको बोला है कि जो एस्ट्रोनॉमिकल टेलीस्कोप है उसकी फाइनल इमेज क्या होती है। हमें पता है कि एस्ट्रोनॉमिकल टेलीस्कोप में फाइनल इमेज जो है वो इस तरह से देखो, ये अब फाइनल इमेज जो है एस्ट्रोनॉमिकल टेलीस्कोप में इस तरह से बनती है। देखो ये पैरेलल से रे आती है, उसकी पहली इमेज यहाँ बनती है, ठीक है, ये तो होती है I one. बाद में ये जो लेंस होता है दूसरा वाला, है ना, ये लेंस क्या करता है कि इसी की एक री वर्चुअल इमेज बनाता है। तो virtual image final image I two कैसी हो जाएगी, फाइनल इमेज I to होती है वर्चुअल और इन्वर्टेड। ध्यान रखना ये वाली रियल होती है, अगर वो पहली इमेज पूछता तो रियल और इन्वर्टेड, लेकिन फाइनल इमेज कैसी होती है, फाइनल इमेज होती है वर्चुअल और इन्वर्टेड। अगर वो ये पूछते हैं कि पहली इमेज कैसी होती है एस्ट्रोनॉमिकल टेलीस्कोप में, तो वो होती है रियल इन्वर्टेड, ठीक है। अच्छा, यहाँ इन्वर्टेड अपन ने किसके रिलेटिव बोला है, ऑब्जेक्ट के रिलेटिव बोला है। इन्वर्टेड ये किसके relative inverted, with respect to object. भाई अपन तो ऑब्जेक्ट से कंपेयर करेंगे ना, अपन को I one दिखती थोड़ी है, है ना, तो ऑब्जेक्ट सीधा है उसके मुकाबले इमेज जो है वो उल्टी बनती है, है ना। तो आप, आभासी उल्टा यानी कि वर्चुअल इन्वर्टेड इमेज जो है आपकी बनेगी। ओके, फिर उसके बाद आते हैं अपन नाइन्थ क्वेश्चन पे।
नाइन्थ क्वेश्चन में कॉन्वेक्स लेंस जो है फोकल लेंथ का एफ वो एन गुना वर्चुअल इमेज दे रहा है ना, तो वर्चुअल इमेज दे रहा है, इसका मतलब क्या हुआ, देखो यू भी नेगेटिव, लेंस के केस में जब वर्चुअल इमेज बनती है तो ध्यान रखना वी भी नेगेटिव होता है। इसका मतलब ये हुआ कि ऑब्जेक्ट भी यहाँ है और इमेज भी पीछे ही है, है ना। तो ऑब्जेक्ट तो रियल है, जब you negative होता है इसका मतलब क्या है, रियल ऑब्जेक्ट, लेकिन वी नेगेटिव होने का मतलब क्या है, वर्चुअल इमेज। अब एन गुना इमेज है इसका मतलब क्या है, ये हाइट एच है तो ये है एन इंटू एच, है ना। तो इसका मतलब ये हुआ कि v जो है वो n times होना चाहिए u का। तो वैल्यू पुट कर दो, one upon v minus one upon u is one upon f, n u minus में माइनस में u one upon F. तो सॉल्व करो तो कितना आ जाएगा, one upon u one minus one by n one upon f. तो ये कितना हो जाएगा, एफ बराबर N U upon, just a minute, ये हो जाएगा अपने पास, हम्म, यहाँ तक तो आ गया ना अपना वन अपॉन यू बराबर one upon n one minus one upon n, तो ये हो जाएगा अपने पास, जस्ट अ मिनट, you की वैल्यू पूछी ना आपसे, एफ नहीं पूछा, ओके। तो यू की वैल्यू पूछी तो वन अपॉन यू कितना हो जाएगा, वन अपॉन यू हो जाएगा n minus one n one upon f, तो यू हो जाएगा f n minus one upon n, तो ये हो जाएगा अपने पास थर्ड ऑप्शन, ओके। फिर उसका आता है टेंथ क्वेश्चन, नोट करें इसको। टेंथ क्वेश्चन में आपसे पूछा है कि प्रिज्म एंगल क्या है। देखो प्रिज्म एंगल के लिए सिंपल यहाँ से ग्राफ से डेटा होता है, जिस सेम डेविएशन अगर आपको दिया जाए तो उसी डेविएशन के लिए जो ये आई होता है, दूसरा एंगल हमेशा ई होता है। तो देखो यहाँ पे डेविएशन का फॉर्मूला क्या होता है, I plus E minus A. Deviation है तीस डिग्री, आई है पंद्रह, ई कितना है साठ माइनस ए, तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा अपने पास ए बराबर 45 डिग्री। ये मेरे पास सेकंड ऑप्शन करेक्ट आ जाएगा। ओके, नोट करें एक बार यहाँ तक। अगले इलेवेंथ क्वेश्चन में आपको देखो यहाँ पे एक डायमीटर प्लेनो कॉन्वेक्स लेंस का 6 सेंटीमीटर दिया हुआ और इसकी जो थिकनेस है वो आपको तीन एम एम दिया हुआ है। तो आपको बताना है फोकल लेंथ कितनी है ना। तो यहाँ पे देखो आप सिंपल से इसको सॉल्व करेंगे अपन, तो ये यहाँ पे एक थिन लेंस है, इसके लिए देखो ये रेडियस अगर अपन इसको मान लेते हैं ना, तो इसकी रेडियस are, तो ये भी डिस्टेंस रेडियस जितनी होगी ना, लेकिन ये तीन एम एम का थिकनेस है, तो यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस कितनी बचेगी, आर माइनस थ्री, और ये कितना है सिक्स सेंटीमीटर में से ये तीस एम एम, एम एम के टर्म्स में लिख रहा हूं मैं ना, ये मैंने किसमें लिखा है, सारे डेटा आप एम एम में चल रहे हैं। तो देखो R square equals to R minus three का स्क्वायर प्लस थर्टी का स्क्वायर, तो ये हो जाएगा R square R square plus nine minus six R nine hundred. तो इससे आर ऑलमोस्ट कितना आ जाएगा आपके पास वन फिफ्टी सेंटीमीटर। तो जैसे आपका आर वन फिफ्टी एम एम है बेटा है, तो आर की वैल्यू कितना आएगी, 15 सेंटीमीटर। फोकल लेंथ पूछा है तो देखो म्यू कितना दिया आपको, म्यू निकालने के लिए आप क्या करोगे, सी बाई we. तो लाइट की स्पीड वैक्यूम में कितनी होती है, थ्री टेन पावर एट, और यहाँ कितनी है, टू टेन पावर एट। तो म्यू कितना आ जाएगा, वन अपॉन एफ बराबर mu one point five minus one, one upon this, one upon R कितना है 15, और दूसरी सरफेस की रेडियस कितनी, इनफाइनाइट। तो इस केस में कितना हो जाएगा, देखो आपके पास ये 30 सेंटीमीटर, तो यहाँ पे मेरा आंसर हो जाएगा 30 सेंटीमीटर। इसमें कोई कंफ्यूजन? तो सबसे पहले आपको यहाँ पे थोड़ा सा ज्योमेट्री यूज करके रेडियस ऑफ कर्वेचर निकालना है, एंड then आप लेंस मेकर्स फॉर्मूला लगा के इसकी फोकल लेंथ निकालें। अगला आता है ट्वेल्थ। ट्वेल्थ में देखो आपको तीन मटेरियल से बना हुआ कॉन्वेक्स लेंस गिवन है, पूछ रहे हैं कितनी इमेज बनेगी। तो देखो हर मटेरियल, हर मटेरियल के चेंज होते ही, अब हर मटेरियल के चेंज होते ही क्या हो जाएगा, उसकी फोकल लेंथ चेंज हो जाएगी। तो इस पार्ट की फोकल लेंथ आएगी F1, इसकी आएगी F2 और इसकी भी आएगी F3। तो यहाँ पे तीन अलग-अलग मटेरियल है, तो इसका मतलब तीन अलग-अलग जगह जाके इमेज बनेगी। तो ये बनेगी I1, ये बनेगी I2 और ये बनेगी I3। तो तीन अलग-अलग इमेज यहाँ हमें मिलेगी। कोई कंफ्यूजन इसमें? तीन तरह के लेंस हो जाएंगे ना बेसिकली, तो तीन अलग-अलग इमेज। थर्ड में आता है कि दो पतले लेंस, उनको आपने कॉम्बाइन किया है, तो आपको इस कॉम्बिनेशन की पावर बतानी है। तो कॉम्बिनेशन की पावर, अ, फोकल लेंथ कैसे बताओगे? देखो हमें पता है पावर जो होता है वो होता है P one plus P two, तो वन अपॉन एफ बराबर one upon F one plus one upon F two. तो सॉल्व करने पे एफ क्या आ जाएगा, F one F two upon F one plus F two. तो ये हो जाएगा मेरे पास, अ, अच्छा पावर पूछा है ना, तो पावर क्या हो जाएगी, पावर हो जाएगी वन अपॉन एफ, तो वन अपॉन एफ हो जाएगा F one plus F two upon F one, F one F two multiply में है ना। तो ये कौन सा ऑप्शन हो जाएगा इसका मेरा, ये हो जाएगा थर्ड ऑप्शन, ठीक है। तो ये अपने थर्ड ऑप्शन इसमें आ जाएगा। इसके बाद आते हैं अपन फोर्टीन्थ क्वेश्चन पे। फोर्टीन क्वेश्चन में आपको बोला है कि टेम्परेचर कितना होना चाहिए जिसपे वायर का रेजिस्टेंस जो है वो डबल हो जाए। अ, तो डबल हो जाए तो आर बराबर R naught one plus alpha T, R बराबर are not है ना। अब आर कितना है अपने पास, आर है two R naught one plus alpha T, तो ये कितना हो जाएगा two minus one is alpha T, तो टी कितना हो जाएगा इस केस में one by alpha, one by three point nine ten power minus three, तो इसको आप लिखेंगे हजार डिवाइड बाई थ्री पॉइंट नाइन, तो ऑलमोस्ट ढाई सौ थोड़ा सा ज्यादा, एक ही ऑप्शन अपना सेकंड ऑप्शन, तो इसको टिक कर दो, है ना। अब पूरी कैलकुलेशन नहीं करनी है आपको, यहाँ पे अप्रोक्सीमेशन करना है, ओके। उसके बाद आते हैं हमारे फिफ्टींथ क्वेश्चन पे।
फिफ्टीन क्वेश्चन में ratio of length mass density आपको दिया हुआ, रेजिस्टिविटी दिया हुआ, आपको रेशियो ऑफ रेजिस्टेंस बताना है। तो देखो सिंपल यहाँ पे रेजिस्टेंस का फॉर्मूला लिखो, क्या होता है, R equals to rho L by A. अब एल, अब देखो मास को कैसे लिखते हैं अपन, मास को लिखते हैं density into volume, density L A. तो एरिया क्या हो जाएगा, एरिया हो जाएगा एम अपॉन डी एल, तो ये हो जाएगा एम अपॉन डी एल, तो क्या हो जाएगा rho D L square by M आ गया। तो इसका मतलब रेजिस्टेंस का रेशियो क्या आ जाएगा, ये आएगा rho one by rho two, D one by D two, L one by L two का square upon M one by M two का स्क्वायर। भाई इन्हीं को रेशियो के फॉर्म में लिख दो तो क्या आ जाएगा अपने पास ये। अब देखो rho one by rho two कितना दिया है, लेंथ का रेशियो आपको दिया है वन टू, है ना, तो लेंथ का रेशियो दिया है वन टू का स्क्वायर, डेंसिटी डेंस, फिर मास का रेशियो दिया है, मास का रेशियो कितना दिया वन वन, तो मास का रेशियो तो वन बाई वन का स्क्वायर। फिर उसका डेंसिटी का रेशियो है वन टू, डेंसिटी का रेशियो वन टू, तो ये वन टू लिख दो। फिर उसका रेजिस्टिविटी का रेशियो फोर एस टू वन, तो फोर एस टू वन लिख दो। तो कितना आ जाएगा बेटा फाइनली आपका आंसर आएगा वन एस टू टू, आपका फिफ्टींथ का फोर्थ ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, इसमें कोई कंफ्यूजन। फिर उसके बाद अपन आते हैं हमारे सिक्सटींथ क्वेश्चन पे, नोट करें एक बार यहां तक। सिक्सटीन क्वेश्चन में आपको इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस बताना है ए और बी के मध्य में। तो ए और बी के बीच में आपको इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस बताना है। देखो ये जो रेजिस्टेंस है सिक्स और थ्री वाले, ये कौन से कॉम्बिनेशन में, ये तो है सिक्स और थर्टी का इफेक्टिव कितना आ जाएगा, six into thirty upon six plus thirty, ये आ जाएगा पांच ओम, ठीक है। फिर पांच के बाद अब आप यहां देखना, इस सर्किट को मैं ऐसे बनाता हूं, पांच चार है ना, ये आ जाएगा दस, ये आ जाएगा आठ, और ये बीच में दस और पांच का पैरेलल, दस पैरेलल पांच। अब देखो हम ये देखें कि आठ और पांच का मल्टीपल दस और चार के मल्टीपल के इक्वल है, मतलब आमने सामने रेजिस्टेंस अगर इक्वल है तो ये ब्रिज क्या हुआ, बैलेंस्ड। बैलेंस्ड अगर ब्रिज हो जाए तो उस केस में सर्किट को अपन ऐसे बना सकते हैं, मतलब बीच वाला रेजिस्टेंस हटा दो तो दस आठ पांच चार, अब ये इस तरह से आ गया। पांच और चार सीरीज में कितना हो जाएगा नौ, दस और आठ अट्ठारह, तो टोटल कितना आएगा नौ अट्ठारह, नौ प्लस अट्ठारह छह ओम। तो अपना फाइनली आंसर क्या आ जाएगा सिक्स ओम। ओके, तो इसके बाद अपन आते हैं हमारे अगले सेवनटीन्थ क्वेश्चन पे। तो सिक्सटीन में जो कंसेप्ट लगा था वो अपना लगा था बैलेंस्ड व्हीटस्टोन का। ओके बच्चों, सेवनटीन में आते हैं, आपको ब्रांच एबी में करंट बताना है। देखो ब्रांच एबी में करंट बताना मतलब स्टेडी स्टेट में बताना है, है ना। तो स्टेडी स्टेट में क्या आता है, कैपेसिटर जो है वो ऑफ हो जाता है। तो आप यहाँ क्या करेंगे बेटा, सबसे पहले कैपेसिटर को ऑफ कर देंगे, मतलब कैपेसिटर वाली ब्रांच को ऑफ कर दो। तो अपने पास बचेगा वन वन, ये वाली ब्रांच कोई काम की नहीं है क्योंकि कैपेसिटर ऑफ रहेगा। फिर उसके बाद आपके पास जो इधर सेल है वो लगा दो टू टू, और ये इधर भी कितना है फोर, है ना। अब देखो आपके पास जो टोटल रेजिस्टेंस आएगा वो कितना आएगा, टू तो ये फोर और फोर, टू और टू, फोर और फोर, टू। तो फाइनली आपके पास जो टोटल रेजिस्टेंस आएगा वो ऐसे आएगा, ये आएगा टू, इधर आ जाएगा फोर और फोर का पैरेलल टू और ये सिक्स, और ये पॉइंट है आपके ए और बी। तो ए से बी की तरफ कितनी करंट जाएगी, आई ए बी हो जाएगा आपका total voltage by total resistance, डेढ़ एम्पियर आपका आंसर आ जाएगा सेवनटीन्थ में। फिर उसके बाद अपन आते हैं एटीन्थ क्वेश्चन पे। एटीन्थ क्वेश्चन में आपको बोला है कि आप किसी भी कंडक्टिंग वायर में अच्छे से ज्यादा करंट कैसे गेन कर सकते हो, तो उसके केस में यहाँ पे जो रीजन है वो सही रीजन बताना है। तो देखो करंट का जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, I equals to E A N V D. अब हमें मेटल्स में हाई करंट क्यों मिलती है उसका रीजन पूछा है कि ये बोल रहे हैं पहले ऑप्शन में कि क्या जो ड्रिफ्ट वेलोसिटी है वो हाई होती है। नहीं, ड्रिफ्ट वेलोसिटी का जो ऑर्डर होता है वो कितना होता है, वीडी जो होता है वो ten power minus four metre per second के ऑर्डर की होती है। ये तो बहुत कम है ना, एक मिलीमीटर से भी कम आती है, तो ये इसका रीजन नहीं है। दूसरा क्या है कि इनकी डेंसिटी जो है वो बहुत ज्यादा होती है, है ना। तो डेंसिटी मतलब ये जो एन वाला पैरामीटर है ना, ये एन वाला parameter almost ten to power twenty eight per metre cube इस रेंज में होता है। तो काफी सारे इलेक्ट्रॉन होने का इस केस में फायदा क्या होता है कि इलेक्ट्रॉन बहुत ज्यादा होने से इलेक्ट्रॉन की जो ड्रिफ्ट वेलोसिटी कम हुए उसका इफेक्ट भी कैंसिल हो जाता है, और जो इलेक्ट्रॉन का चार्ज है वो भी कम होता है उसका इफेक्ट भी कैंसिल हो जाता है। इसलिए ड्रिफ्ट वेलोसिटी कम होना, चार्ज कम होने के बावजूद करंट ज्यादा क्यों मिलती है, क्योंकि वहां पे करंट को कैरी करवाने वाले पार्टिकल बहुत सारे हैं, है ना, ये इसका रीजन है। बच्चों यहाँ पे आपको अगले क्वेश्चन में ए और डी के बीच में इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस बताना है, लेकिन इसमें देखो बी और डी दोनों पॉइंट को ग्राउंड किया हुआ है। ग्राउंड किया हुआ मतलब दोनों पॉइंट का पोटेंशियल सेम है बी और सी का। तो अपन इस सर्किट को देखो ऐसे रीड्रॉ कर सकते हैं। कैसे, देखना इधर, आप यहाँ पे सबसे पहले तो ये टेन ओम बनाओ, ये टेन ओम है ना, सारे टेन ओम है, लिखने की जरूरत नहीं है, ये तो आपके ए और डी पॉइंट हो जाएंगे, ठीक है। अब बी और सी तो दोनों ग्राउंडेड है, तो दोनों का आपस में कनेक्ट कर सकता हूं। ग्राउंड का मतलब क्या है, दोनों का जो पोटेंशियल जीरो, मतलब बी और सी दोनों का पोटेंशियल आपस में सेम। तो मैं बी और सी को ऐसे कनेक्ट कर देता हूं, दस दस, अब सारे रेजिस्टेंस दस दस के ही है ना, ये ध्यान रखना। और यहाँ आपका ग्राउंडेड पॉइंट हो गया। तो देखो ये जो बन रहा है ना, अब आप देखो आमने सामने वाला ये दोनों और ये दोनों क्या है, मल्टीपल इक्वल है, तो ये जो पूरी ब्रांच है वो यूजलेस हो जाएगी। कंसेप्ट क्या, बैलेंस्ड व्हीटस्टोन। तो मेरे पास सर्किट कैसा बनेगा, दस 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 और दस, तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा मेरे पास ट्वेंटी, ये हो जाएगा मेरे पास ट्वेंटी, ट्वेंटी ट्वेंटी का इफेक्टिव क्या आएगा, ten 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 ten, total thirty ohm resistance answer आएगा नाइनटीन का। ओके चलो आगे बढ़ते हैं अपन। उसके बाद आपको यहाँ पे एक क्वांटिटी गिवन है x, x की वैल्यू क्या है, epsilon naught L delta V। इसको आपको बताना है कि ये किसके इक्वल है डायमेंशनली, है ना। तो यहाँ पे देखो epsilon naught L delta V, देखो E की वैल्यू क्या होती है, डेल्टा V by L होती है ना। तो मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ, डेल्टा V को L into E, ठीक है। तो ये आ जाएगा मेरे पास epsilon naught E L square. E की वैल्यू क्या होती है, E की वैल्यू होती है one upon four pi epsilon naught Q upon R square, यही होता है ना, इंटू एल स्क्वायर। अब देखो आर स्क्वायर से एल स्क्वायर खत्म, एप्सिलॉन नॉट से एप्सिलॉन नॉट खत्म, तो फाइनली डायमेंशनली क्या बचेगा मेरे पास, क्यू। तो इसका मतलब ये जो क्वांटिटी है वो डायमेंशनली किसके इक्वल है, चार्ज के इक्वल है। ओके, ये ट्वेंटी क्वेश्चन। फिर आते हैं ट्वेंटी वन पे। ट्वेंटी वन में आपको क्या करना है, आपको कैलकुलेट करनी है करंट जो आ, दो मिनट में कितना चार्ज फ्लो करवाएगा, ठीक है। तो चार्ज फ्लो करवाने के लिए आपको करंट कैलकुलेट करनी पड़ेगी। आई क्या हो जाएगा इस केस में, delta V by R, delta Q क्या होता है, I into delta T, delta V by R into delta T. Delta V कितना है ट्वेंटी, टेन, टाइम कितना है दो मिनट यानी कि वन ट्वेंटी सेकेंड, तो ये आ जाएगा मेरे पास टू फोर्टी कूलम। तो सेकेंड ऑप्शन मेरा ट्वेंटी वन का बन जाएगा। उसके बाद आते हैं अपन ट्वेंटी टू पे। ट्वेंटी टू में आपको दो सेम वोल्टेज के सेल गिवन है, लेकिन इनके रेजिस्टेंस अलग अलग है और इनको आपने इंटरनल एक्सटर्नल रेजिस्टेंस आर से कनेक्ट किया हुआ है। तो आपको बताना है कि दूसरे पर अगर टर्मिनल वोल्टेज जीरो हो तो उसका इंटरनल रेजिस्टेंस क्या होगा, और ये एक्सटर्नल रेजिस्टेंस आर अपन ने मान लिया, तो E R one R two E और कैपिटल आर। तो देखो इसमें दूसरे के टर्मिनल वोल्टेज को जीरो करना ना, तो V T two zero E minus I R two, ठीक है। अब वी टी टू को जीरो करना है यानी कि E minus I R two zero, यानी कि E equals to I R two. अब आई की वैल्यू कैसे निकालेंगे, ई एम एफ दोनों का जोड़ दो, रेजिस्टेंस क्या आएगा R one plus R two plus capital R, और ये are to, ठीक है। तो इससे क्या आ जाएगा मेरे पास, इससे आएगा मेरे पास R one plus R two plus capital R बराबर टू are to. तो इससे कैपिटल आर क्या हो जाएगा मेरे पास, R two minus R one. आपसे क्या पूछा है, कैपिटल आर की वैल्यू पूछी है, R two minus R one आपका थर्ड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ओके, नोट करें। आगे बढ़ते हैं हम हमारे third question, twenty third question पे। ट्वेंटी थर्ड क्वेश्चन में आपको एन कंडक्टिंग वायर गिवन है, सेम लेंथ के, क्रॉस सेक्शन एरिया भी इनका सेम है और resistivity rho two rho N rho इस तरह से है। तो आपको बताना है कि इनका सीरीज कॉम्बिनेशन का इक्विवेलेंट रेजिस्टिविटी क्या होगी। तो देखो रेजिस्टिविटी कैसे निकालेंगे इक्विवेलेंट अपन, देखना एक वायर जिनकी same length same cross section दिया हुआ है ना, तो एल और ए तो सबका सेम है, इसके लिए रो टू रो, फिर अगले के लिए क्या है थ्री रो, इस तरह से आपके पास कितने वायर्स हैं एन रो तक, ठीक है। तो आप टोटल रेजिस्टेंस कैसे निकालोगे, टोटल रेजिस्टेंस जो अपन निकालेंगे rho L by A plus two rho L by A plus N rho L by A, ठीक है। तो यहाँ पे रो इफेक्टिव टोटल लेंथ कितनी हो जाएगी, N into L, total area A. तो यहाँ पे अब देखो अपन क्या कॉमन ले सकते हैं, रो एल बाई ए को अपन कॉमन ले सकते हैं, यह आ जाएगा one plus two plus N तक, ठीक है। तो देखो अब इसमें क्या क्या कट जाएगा, ये तो रो इफेक्टिव है ना, तो एल बाई से ये कटेगा, ये हो जाएगा rho effective rho by N. अब देखो वन से लेकर के एन तक की सीरीज होती है, उसका एडिशन होता है N into N plus one by two. तो ये क्या आ जाएगा आपके पास, rho N plus one by two, second option correct. कोई कंफ्यूजन इसमें? अगर आपको ये एडिशन पता नहीं है तो आप सिंपल इसको क्रॉस चेक करें, एन की वैल्यू वन डाल दें। एन की वैल्यू वन डालने में देखो कितने ऑप्शन मैच कर रहा है। अगर एन की वैल्यू वन डालेंगे तो फिर तो एक ही रेजिस्टेंस की आएगी ना रेजिस्टिविटी। एन की वैल्यू वन डालने पे अपना ऑप्शन मैच कर रहा है, ये भी ये भी, एन की वैल्यू वन डालने पे ये भी करेगा, ये भी करेगा एन की वैल्यू वन पे तो, तो आप एन की वैल्यू टू पे चेक कर लो, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। तो इस तरह से आप एन की वैल्यू वन टू थ्री रख के भी क्रॉस चेक कर सकते हो। उसके बाद आता है अपना ट्वेंटी फोर्थ। ट्वेंटी फोर्थ में आपको बताना है करंट जो है वो कितनी है। तो देखो यहाँ पे टेन एम्पियर करंट जो है वो इधर आ रही है, उसमें से छह एम्पियर इधर जा रही है, चार इधर जा रही है, तो चार इधर गई तो इधर कितनी जाएगी छह, छह और दो इधर से कितनी आएगी आठ, आठ के बाद देखो चार इधर, दो इधर और तीन इधर, तो इसका मतलब एक इधर से आनी पड़ेगी ना, क्योंकि टोटल पांच इधर से पांच आनी पड़ेगी। आठ में से एक ऊपर गई तो इधर कितनी बच जाएगी सात एम्पियर। ये सिंपल सा आपका केवीएल का रूल चल जाएगा। कोई कंफ्यूजन? पच्चीसवें में देखिए, पच्चीसवें में आपको दिया हुआ है कि अगर मान लो अमीटर की रीडिंग सेम है कब, जब स्विच चाहे एस वन एस टू दोनों खुले हो या दोनों बंद हो, तो एक बार दोनों खुले की बात कर लेते हैं। जब दोनों खुले हैं एस वन और एस टू दोनों अगर ओपन है मान लो, तब की बात करते हैं।
तो यहाँ पे अपन S1 और S2 को ओपन रखते हुए बात कर लेते हैं। ओपन रखेंगे तो देखो ये रेजिस्टेंस कोई काम का नहीं, तो करंट जो है वो कितनी आएगी एमीटर में, जो इस ब्रांच की करंट होगी, तो 12 अपॉन 3 प्लस 3 प्लस 2 कितनी हो जाएगी I one, I one हो जाएगी अपने पास 12 बाई एट वन पॉइंट फाइव। फिर जब दोनों का आप ओपन कर, अ, क्लोज कर दोगे, क्लोज कर दोगे तो ये रेजिस्टेंस तो कोई काम का नहीं है ना, फिर ये दोनों पैरेलल में हो जाएंगे, तो 12 upon three R upon three plus R, ये दोनों पैरेलल में और साथ में एक थ्री ओम सीरीज में उनके। अब उसमें से भी इस करंट का केवल कौन सा हिस्सा जाएगा, जो थ्री ओम से जाएगा वो हिस्सा निकालना है ना अपन को, तो R upon R plus three, current division से करंट डिवाइड करो, और ये जो आई टू है वो किसके इक्वल है, अब I one I two equal करना है, इसका मतलब देखो क्या करेंगे अपन, ट्वेल्व अपॉन ये हो जाएगा three R, three R plus nine upon three plus R, ठीक है, और ये आ जाएगा R upon R plus three बराबर डेढ़, ठीक है। तो ये से ये कटेगा, ये उधर जाएगा, डेढ़ से कितनी बार कटेगा आठ, तो ये कितना आ रहा है मेरे पास आठ आर बराबर सिक्स आर प्लस नाइन, तो आर कितना आ जाएगा फोर पॉइंट फाइव, तो ये आर आ जाएगा फोर पॉइंट फाइव। ट्वेंटी फाइव का मेरा ऑप्शन नंबर कौन सा सही है, ट्वेंटी फाइव का ऑप्शन टू सही हो जाएगा अपना, है ना। उसके बाद आते हैं ट्वेंटी सिक्स पे। ट्वेंटी सिक्स पे देखो आपको charge passing through a conductor of cross section area A is given by Q this, तो टू एस कूलम है और आपको ड्रिफ्ट वेलोसिटी की वैल्यू बताना है टू सेकेंड पे कितनी आएगी, ठीक है। तो इस केस में देखो आई कितना हो जाएगा, D Q by D T के हिसाब से देखोगे तो three two T plus five T का डिफ्रेंसिएशन वन और टू का जीरो, तो ये जाएगा सिक्स टी प्लस फाइव। तो आई की value t equals to to पे कितनी आ जाएगी, ये आएगी सेवनटीन, है ना। अब सेवनटीन पे आपको आई का फॉर्मूला क्या होता है, E A N V D, seventeen. तो आपको ड्रिफ्ट वेलोसिटी पूछिए ना, तो ड्रिफ्ट वेलोसिटी क्या हो जाएगी seventeen upon E A N, seventeen, E की वैल्यू one point six ten power minus nineteen, area कितना दिया आपको, एरिया दिया आपको पॉइंट थ्री, और एन की वैल्यू कितना गिवन है two into ten power twenty five. तो वी डी कितना हो जाएगा इस केस में, वी डी हो जाएगा seventeen upon one point six point three two, minus nineteen और ट्वेंटी फाइव, तो माइनस नाइनटीन और ट्वेंटी फाइव यानी कि प्लस की सिक्स पावर। अब प्लस की सिक्स पावर है तो इस केस में क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा अपने पास देखो सेवनटीन, थ्री पॉइंट टू और पॉइंट थ्री, तो ये रहेगा बत्तीस नाइन्टी सिक्स है ना, तो ये जाएगा बत्तीस ninety six point nine six into ten power six, तो ये हो जाएगा अपने पास seventeen nine point six ten power minus five. अब देखो नाइन पॉइंट सिक्स से ऑलमोस्ट कितनी बार घटेगा, वन पॉइंट कुछ वन पॉइंट फाइव से ज़्यादा, तो अपना पहला ऑप्शन जो है यहाँ पे करेक्ट आ जाएगा। तो ट्वेंटी सिक्स का आंसर नंबर वन करेक्ट हो गया। ओके, उसके बाद आते हैं अपन ट्वेंटी सेवन पे। ट्वेंटी सेवन में देखो आपको सिक्स ओम के रेजिस्टेंस की जो एरर गिवन है वो कितनी गिवन है, आर वन आपको गिवन है six kilo ohm plus minus पाँच परसेंट। सिक्स किलो ओम का पाँच परसेंट कितना होता है, ये होता है पॉइंट थ्री ओम। इसी तरह से are to जो है वो कितना दिया आपको, फोर किलो ओम, उसमें कितनी एरर दे रखी है दस परसेंट। फोर किलो ओम का दस परसेंट कितना होता है बेटा, पॉइंट फोर किलो ओम। अब जब आप सीरीज कॉम्बिनेशन करोगे तो क्या करते हैं अपन R one plus R two करते हैं ना, तो देखो सिक्स और फोर टेन आ जाएगा। अब इसमें मैक्सिमम पॉसिबल एरर कितनी आएगी, पॉइंट सेवन किलो ओम की बजाय, तो आप दोनों तरफ पॉइंट थ्री पॉइंट फोर जोड़ दो या दोनों तरफ पॉइंट थ्री पॉइंट फोर घटा दो, तो पॉइंट सेवन कितना होता है दस किलो ओम का ही होता है सात परसेंट, तो अपना फोर्थ ऑप्शन जो है वो करेक्ट आ जाएगा। ओके, फिर उसके बाद आते हैं अपन हमारे अगले क्वेश्चन पे ट्वेंटी एट पे। ट्वेंटी एट में आपको रेजिस्टेंस जो है वोल्ट मीटर का वो कितना गिवन है, वो गिवन है चार हजार ओम, और आपको वोल्ट मीटर की रीडिंग बतानी है। ठीक है, तो देखो ये सिक्स और थ्री जो है वो तो पैरेलल में है ना, तो इस सर्किट को अपन दोबारा रीड्रॉ करते हैं। सिक्स और थ्री जो है वो तो पैरेलल में है, सिक्स थाउजेंड और थ्री थाउजेंड। फिर उसके बाद इनके दोनों के जंक्शन से बैटरी के नेगेटिव तक अपन ने क्या जोड़ दिया, वोल्ट मीटर जोड़ दिया। वोल्ट मीटर का रेजिस्टेंस कितना है, चार हजार, ये वोल्ट मीटर है। और एक पांच हजार का रेजिस्टेंस किधर जुड़ा आपका, बैटरी के प्लस से बैटरी के माइनस के बीच में, यानी कि पांच हजार इधर जुड़ा हुआ है। अब आपको क्या बताना, वोल्ट मीटर की रीडिंग बतानी है। तो वोल्ट मीटर की रीडिंग के लिए आप केवल इस वोल्टेज 12 वोल्ट को इन दो हिस्सों में डिवाइड कर दो, इनका इफेक्टिव कितना आ जाएगा 2000। अब 2000 4000 1 2 का रेशियो है ना, तो वोल्टेज भी 1 2 में डिवाइड कर दो, इस पर आएगा 4 वोल्ट और इधर आएगा 8 वोल्ट। तो वोल्ट मीटर पे वोल्टेज कितना आ रहा है, 8 वोल्ट आ रहा है। सिंपल सीरीज पैरेलल में जैसे वोल्टेज डिवाइड करते हैं वैसे करने। ओके, फिर आता है 29। 29 में आपको बोला है कि 20 ओम में 0.3 करंट जा रही है। अब 20 ओम में अगर 0.3 की करंट जा रही है तो देखो इस पे वोल्टेज ड्रॉप कितना आ जाएगा, 6 वोल्ट। इसका मतलब सब पे 6 वोल्ट आएगा फिर तो, ठीक है। अब आपको R1 की वैल्यू बताना, एमीटर की रीडिंग है 0.9, मतलब मैं बोल सकता हूं कि हर ब्रांच से जाने वाली करंट चाहे वो 6 वाले से हो, और ये तो 0.3 गिवन ही है, और ये 6 बाई फिफ्टीन, ये मिला कितनी होनी चाहिए, 0.9 होनी चाहिए। फिर इसको जब आप सॉल्व करेंगे सिंपल कैलकुलेशन को, तो आपका आंसर जो बन जाएगा इसका वो बन जाएगा 30 ओम, है ना। इसको सॉल्व करके R1 निकालना है। उसके बाद आता है अपना 30 क्वेश्चन।
थर्टी क्वेश्चन में आपको आर जो वायर है इसके पाँच टुकड़े करे और सबको आपने पैरेलल में ज्वाइन कर दिया, तो इफेक्टिव रेजिस्टेंस बताना है कितना आएगा। तो देखो यहाँ पे सबको आपने पैरेलल में ज्वाइन करा, तो सबसे पहले तो आपने पाँच टुकड़े करे, तो आर बाई फाइव, फिर एक और टुकड़ा कितना रहेगा आर बाई फाइव, ऐसे पाँच टुकड़े आपने लगा दिए, सबको पैरेलल में ज्वाइन कर दिया, तो R by five, R by five जो भी आपका कॉम्बिनेशन बन रहा है। अब पैरेलल में तो आर बाई फाइव का भी बाई फाइव टाइम्स हो जाता है, यानी कि R by twenty five times, तो आपका फोर्थ ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। ओके, फिर इसके बाद आता अपना thirty one question. Thirty one question में आपको जो है वो फाइव और आर के बीच में जो पोटेंशियल डिफरेंस है उसका रेशियो बताना है, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पे कुछ इंफॉर्मेशन गिवन है कि जो पंद्रह ओम का रेजिस्टेंस है तो तीस वोल्ट का पोटेंशियल डिफरेंस आ रहा है, पोलैरिटी दिखा दी ना, तीस वोल्ट अगर इस पे आ रहा है तो इसमें कितनी करंट जानी चाहिए, दो एम्पियर, है ना, तभी तीस वोल्ट आएगा। अब यहाँ से जो करंट आ रही है वो पांच एम्पियर आ रही है इधर, दो एम्पियर इधर गई, तीन एम्पियर इधर गई, है ना, तीन और दो पांच, तो इधर से तो कितनी करंट आएगी, सात एम्पियर आएगी ना भाई, तीन और दो पांच, सात एम्पियर का इस पे कितना ड्रॉप आएगा, पैंतीस वोल्ट का। अब देखो तीस वोल्ट का ड्रॉप इस पे है, पैंतीस का इस पे, तो इस आर पे कितना होना चाहिए, देखो डिफरेंस कितना आ रहा है, सौ में से तीस ये खाएगा, पैंतीस ये खाएगा, बचा हुआ ये खाएगा, तो इसको कितना मिलेगा अपने पास, इसको मिल जाएगा पच्चीस वोल्ट। अब पच्चीस वोल्ट और करंट जो घूम फिर के टू वापस इधर आएगी वो टू इधर आ जाएगी ना। तो अब यहाँ पे पूछा है इस पे भी कितना आएगा, सॉरी इस पे पैंतीस वोल्ट ही आएगा। अब आपसे केवल डिफरेंस तो आ, का रेशियो पूछा था ना, तो पांच ओम पे कितना वोल्टेज आया, इतना पैंतीस, इस पे भी कितना आया पैंतीस, तो रेशियो क्या आ जाएगा वन, है ना भाई। सिंपल सी बात है, यहाँ तीस वोल्ट का पोटेंशियल डिफरेंस देने का तो यहाँ दो एम्पियर करंट आएगी, पांच उधर सारी है, तो इसमें सात एम्पियर जाएगी, सात इंटू पांच इस पे पैंतीस वोल्ट का ड्रॉप आएगा, पैंतीस वोल्ट का ड्रॉप ये खा गया, तीस ये खा गया, तो इस पे कितना बचेगा, केवीएल के हिसाब से इस लूप में टोटल ड्रॉप सौ वोल्ट आना चाहिए, तीस ये खाएगा, पैंतीस ये खाएगा, तो बचा हुआ पैंतीस ये खा लेगा। ओके, फिर इसके बाद अपना आता है अगला थर्टी टू क्वेश्चन। थर्टी टू में आपको फोर ओम से फ्लो होने वाली करंट बताना है। देखो ये बन गया अपने पास बैलेंस्ड व्हीटस्टोन, क्योंकि 20 इंटू जो 10 होगा वो भी इक्वल है 50 इंटू चार के, तो 1.4 को मुझे 24 और 60 में डिवाइड करना है, तो 60 24 प्लस 60 इंटू 1.2, सिंपल सी बात है, ये I one current इधर मान लो, तो I one current की वैल्यू बतानी है मुझे, कितना आ जाएगा 60 अपॉन एटी फोर वन पॉइंट फोर, तो 12 से कटेगा 5 बार, 7 बार, तो ये कटेगा 7, पांच इंटू पॉइंट टू यानी कि 1 एम्पियर, तो आपका आंसर हो जाएगा थर्ड ऑप्शन। इसमें कोई कंफ्यूजन? फिर इसका आता है थर्टी थ्री, 33 में आपको यहाँ पर ए और बी के बीच में फ्लो होने वाली करंट जो है वो दी गई है, तो आपको यहाँ बताना है कि रेजिस्टेंस जो है वो कितना होगा। तो ए और बी में फ्लो होने वाली करंट बतानी है। तो देखो सिंपल सी बात है, यहाँ पे मैं दो तरह के करंट मान लेता हूँ, एक तो इस लूप की करंट मान लूंगा I one और एक इस लूप की करंट मान लूंगा आई टू। तो I one कितनी हो जाएगी, I one हो जाएगी two E upon two R, I two कितनी हो जाएगी E minus E by two upon two R, ये हो जाएगी ई बाई are और ये हो जाएगी ई बाई फोर are. और जो टोटल ए से बी में करंट आएगी वो आएगी I one minus I two three by four E by R. मतलब कि मेरा ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा 33 का, थर्ड करेक्ट। फिर उसका आता है अपन 34 पे। 34 में आपको यहाँ पे दो तार दिए हुए हैं और दोनों को इस तरह से अपन जोड़ देते हैं। ये बोलते हैं कि जॉइंट पे दोनों का एरिया सेम है, तो दोनों के सेम वॉल्यूम के लिए वन में इलेक्ट्रॉन की जो नंबर है वो टू की कंपैरिजन में ज्यादा है। मतलब यहाँ पर हम ये बोल सकते हैं कि नंबर डेंसिटी जो इलेक्ट्रॉन की है वो वन में ज्यादा है किससे, टू से, है ना। लेकिन हमें पता है कि सीरीज में करंट सेम होती है ना, तो चाहे I one लिखो चाहे आई टू लिखो, I one I to तो सेम ही आएंगे ना। तो I one I two same आने का मतलब हो जाएगा E A N V D और E A N two V D. अब देखो हमें पता है कि एन वन ज्यादा है एन टू से, ऑप्शन पढ़ते हैं। पहला वाला, इलेक्ट्रॉन की जो ड्रिफ्ट स्पीड है सी पे ए के कंपैरिजन में कम है, तो सी पे देखो करंट सेम होना चाहिए ना। अब यहाँ पे ये तो I one I one की बात हो जाएगी, तो ए और सी में कंपेयर करें तो क्या हो जाएगा E A N one V A और ये हो जाएगा E A C N one V C. तो देखो एन वन तो सेम हो गया ना ए और सी के लिए, तो जहां पे एरिया ज्यादा है वहां ड्रिफ्ट स्पीड कम होनी चाहिए, तो ए पे ड्रिफ्ट स्पीड कम होनी चाहिए। तो ये बोल रहे हैं कि सी पे कम है, जो कि गलत हो गया ऑप्शन। फिर बोलते हैं कि इलेक्ट्रॉन की ड्रिफ्ट स्पीड बी पे ए के कंपैरिजन में ज्यादा है। अब बी और ए का कंपैरिजन करेंगे तो कैसे करेंगे, तो देखो बी और ए पे एरिया तो सेम ही है ना, तो बी और ए के लिए अगर बात करेंगे तो बी और ए के लिए इसको अगर कंपेयर करें, मतलब B point, sorry A point और बी पॉइंट है ना। अब यहाँ पे ए पॉइंट जो है उस पर देखना, ये बोल रहे हैं कि ड्रिप बी पे ए के कंपैरिजन में ज्यादा ड्रिफ्ट स्पीड आनी चाहिए। तो देखो इन दोनों पॉइंट्स पे एरिया तो सेम ही है ना, हमें पता है कि एन वन ज्यादा है एन टू से, मतलब वी ए कम होना चाहिए वी बी से, तो वी ए जो है बी पे ए के कंपैरिजन में ज्यादा है, बस बिल्कुल सही बात है, सेकंड ऑप्शन सही हो गया अपना, है ना। इसी तरह से बाकी भी आप क्रॉस चेक कर लें तो सेकंड ऑप्शन ही सही आएगा, कोई कंफ्यूजन इसमें। उसका आता है हमारे थर्टी फाइव क्वेश्चन पे।
35 क्वेश्चन में आपको यहाँ पे दो रेजिस्टेंस गिवन है जिनके कलर कोड आपको बताना है इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस का। तो दोनों रेजिस्टेंस जो है वो एक जैसे हैं। तो देखो यहाँ पे black, red, yellow, orange, silver. तो ब्लैक का नंबर होता है 0, black, brown, red, orange, yellow. Yellow का कौन सा नंबर आएगा? 4, है ना। फिर ऑरेंज होता है टेन को थ्री, सिल्वर पांच परसेंट। एस का डबल करना है मुझे बस, क्योंकि सेम रेजिस्टेंस को जोड़ रहा हूं ना, तो कितना आ जाएगा जीरो ए टेन पर थ्री, और एरर फिर पांच परसेंट की आएगी, ध्यान रखना परसेंटेज एरर कभी दस परसेंट नहीं होती है ना, तो परसेंटेज एरर फिर भी पांच परसेंट ही आएगी। तो इसके इसमें आठ और तीन, तो इसका मतलब कि ब्लैक तो आना ही है, लेकिन तीन एट किसके रिलेटेड है? एट है ग्रे से रिलेटेड, फिर आएगा ऑरेंज, फिर आएगा सिल्वर। तो अपना थर्ड ऑप्शन जो है इसका करेक्ट हो जाएगा। कोई कंफ्यूजन इसमें? इसका आता है थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स में आपको बोला है कि करंट जो इतनी है तो दो से चार के बीच में एवरेज करंट क्या होगी, तो दो से चार के बीच की एवरेज करंट आपको बतानी है। तो आई कितना दिया है इस केस में, देखो आई जो है वो है three T square minus two T plus one, तो क्यू कितना हो जाएगा T cube minus T square plus T. अब क्यू की वैल्यू आपको बताना है फोर से टू, तो Q four minus Q two divide by delta T, इसको बोलते हैं अपन एवरेज करंट। तो फोर पे एवरेज करंट क्या देखिए फोर हो जाएगा मेरे पास, चार का क्यूब सिक्सटी फोर माइनस दो का क्यूब आठ माइनस चार का स्क्वायर सोलह माइनस चार, फिर चार minus two divide by two, ये कितना हो जाएगा फिफ्टी सिक्स माइनस बारह प्लस दो डिवाइड बाय दो, तो ये हो जाएगा मेरे पास फोर्टी सिक्स बाई टू यानी कि ट्वेंटी थ्री एम्पियर। ये आ जाएगा थर्टी सिक्स का अपना ऑप्शन नंबर फर्स्ट। फिर उसका आता अपन थर्टी सेवन पे, थर्टी सेवन में तीस और बीस माइक्रोफेरेड के दो कैपेसिटर को अपन इस तरह से चार्ज करते हो, फिर इनकी सेम प्लेट को जोड़ देते हैं, तो आपको इनका कॉमन पोटेंशियल बताना है। कॉमन पोटेंशियल का फॉर्मूला क्या होता है, Q one plus Q two upon C one plus C two. Q one पहले वाले पे कितना तीस, बीस वाले को तीस से किया यानी कि छह सौ माइक्रोकूलम इस पर आया, दूसरे वाले तीस वाले को बीस से किया यानी कि छह सौ माइक्रोकूलम इस पर आया, और आपने टोटल फिर कैपेसिटेंस कितना है बीस और तीस माइक्रोफेरेड, तो ये कितना आ जाएगा बारह सौ डिवाइड बाय पचास वोल्ट, तो ये कितना आ जाएगा आपके पास चौबीस वोल्ट आपका आंसर आ जाएगा थर्ड ऑप्शन थर्टी सेवन का। इसका आते हैं अपन थर्टी एट पे, 38 में आपको यहाँ पे दो कैपेसिटर दिए और आपको यहाँ पे इनिशियल करंट और फाइनल करंट बताना है। इनिशियल करंट में क्या होगा, कैपेसिटर जो है शॉर्ट हो जाएगा। कैपेसिटर अगर शॉर्ट होगा तो आपका जैसे ये ब्रांच शॉर्ट करोगे, कैपेसिटर शॉर्ट होने पे के बाद तो आपका केवल R1 बचेगा, तो इनिशियल करंट आएगी E बाई are one. तो initial current E by R one के हिसाब से अपना पहला ऑप्शन जो है वो करेक्ट है, बाकी चेक करने की जरूरत ही नहीं है। बाकी फिर भी करो तो ऑफ करने के बाद आपका फाइनल स्टेट में कौन बचेगा, फाइनल स्टेट में ये दोनों कट जाएंगे ना, तो ये इस तरह से आर वन और आर थ्री बचेंगे, तो अभी आपका फर्स्ट ऑप्शन ही आ रहा है। ओके, फिर आता है 38 का 39। 39 में आपको 4.5 में पोटेंशियल डिफरेंस बताना है। तो देखो इस केस में यहाँ पे देखना ये कितना पोटेंशियल आ जाएगा माइक्रोफेरेड में, 9 आएगा। कैपेसिटेंस का रेशियो क्या है 1 2 का, तो वोल्टेज उल्टे रेशियो में डिवाइड होगा। सी का जो रेशियो होता है वोल्टेज उससे उल्टे रेशियो में जाता है, तो वोल्टेज का रेशियो आएगा two S to one. Two S to one मतलब कि 8 वोल्ट इस पर आएगा, ठीक है। तो आपको पोटेंशियल मिल जाएगा 8 वोल्ट। इस पे पोटेंशियल जो है वो कैपेसिटेंस के उल्टे रेशियो में डिवाइड करना है, तो आपका आंसर आ जाएगा 8 वोल्ट। फिर आता है 40, 40 में आपको यहाँ पे ये बोला है कि कैपेसिटेंस को we belt की बैटरी से जोड़ा है, फिर इसमें एप्सिलॉन आर रिलेटिव मीडियम का डायरेक्टली डाल दिया, तो आपको इसमें कैपेसिटेंस कितना होगा ये बताना है। देखो बैटरी जुड़ी हुई ना, मतलब वोल्टेज तो चेंज होगा नहीं, तो जो क्यू डैश आएगा वो आएगा C dash into V epsilon R into C into V naught, तो ये आपका आ जाएगा सेकेंड ऑप्शन 40 में। फिर उसके बाद अपन बात करते हैं 41 के 1 की। 41 में देखो आपको यहाँ पे नई कैपेसिटेंस बताना है। तो देखो इस केस में जो कैपेसिटर बनेगा वो कैसा बनेगा, ये तो है ए बाई फोर एरिया, ये है three A by four area, तो दोनों कैपेसिटर सीरीज में आ जाएंगे ना, ये तो सॉरी पैरेलल में आएंगे ना, क्योंकि आप इस तरह से बैटरी लगाओगे। तो C one plus C two A by four epsilon naught K by D, three A by four epsilon naught by D, तो ये कितना हो जाएगा A epsilon naught by D K by four plus three by four, तो ये हो जाएगा अपना फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पे के इफेक्टिव या सी इफेक्टिव का। 41 का अपना ऑप्शन नंबर फर्स्ट करेक्ट है। फिर उसके बाद 42 की बात करेंगे। 42 में आपको नया कैपेसिटेंस बताना है इस क्वेश्चन के लिए। तो देखो इसमें क्या करना है आपको, ए को पॉजिटिव मान लो, बी को नेगेटिव मान लो, तो ए वाली प्लेट पे पॉजिटिव आएगा, बी वाली पे नेगेटिव आएगा और इस पे नेगेटिव आएगा। तो कितने पेयर बने कैपेसिटर के, दो पेयर, दोनों पैरेलल में, तो इसका मतलब मेरे पास आ जाएगा twice of A epsilon naught by D. भाई एक कैपेसिटर ये बन रहा है सी वन और ये कैपेसिटर बन रहा है C two, C one C two दोनों पैरेलल में है, तो अपना आंसर आ जाएगा A epsilon naught by D. फिर आता है 42 के बाद 43 क्वेश्चन पे।
43 में 10 माइक्रोफेरेड का कैपेसिटेंस जो है वो प्रारंभ में आपको अनचार्ज दिया हुआ है, ठीक है। तो ये बोल रहे हैं कि कितनी लंबे टाइम बाद ये कितनी एनर्जी स्टोर करेगा। तो लंबे टाइम बाद हमें पता है सारा वोल्टेज इसको ही मिल जाएगा, तो कितनी एनर्जी स्टोर करेगा, हाफ सी वी स्क्वायर। तो ये आ जाएगा अपने पास 500 माइक्रो जूल। तो मेरा फोर्थ ऑप्शन जो है इसका करेक्ट हो जाएगा। फिर उसका आते हैं 34 पे। 34 में आपको ई वोल्ट की सेल से एक कैपेसिटर को चार्ज करते हैं और फिर बैटरी हटा लेते हैं। फिर इसी में हम क्या करते हैं, एक और दूसरे कंडेंसर को कनेक्ट करते हैं, ठीक है, जो कि न्यूट्रल है। तो आपको बताना फाइनल कॉमन पोटेंशियल कितना होगा। तो देखो we dash क्या हो जाएगा, C इंटू ई प्लस इसका चार्ज जीरो है, C plus C, यानी कि ये आ जाएगा E by two, third option. उसके बाद आता है फोर्टी फिफ्थ लास्ट क्वेश्चन, जिसमें आपको ये वर्क बताना है। देखो वर्क क्या होता है, वर्क होता है चेंज इन एनर्जी। तो वर्क आएगा change in energy of capacitor, यानी कि half C V two square minus V one square. तो पहले वाला वर्क W है, बाद का W dash मान लेते हैं, हाफ सी दोनों में आएगा। पहले वाला पोटेंशियल क्या था, 40 का स्क्वायर माइनस 20 का स्क्वायर, ये हो जाएगा 50 का स्क्वायर माइनस 40 का स्क्वायर, तो ये आ जाएगा 1200 और ये हो जाएगा 900। तो फाइनली आपका आंसर कितना आ जाएगा, आपका आंसर आ जाएगा three W by four solve करने पे डब्ल्यू डैश का। ओके बच्चों, तो यहाँ पे अपना टेस्ट सीरीज का पेपर का डिस्कशन कंप्लीट होता है। आपने जो भी कंफ्यूजन है वो दूर करें और आगे के पेपर की तैयारी करते रहें। Thank you, all the best.